गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स इशू फशेर में नेक्स टोपिक है हमारा इशू फशेर एट प्रीमियम कि पहले हमने क्या था एट पार वाला सम्मेने आपको कल करवाय था कि एट पार क्या है कि जब हम 10 रुपे वाला शेर 10 रुपे में ही इशू कर रहे हैं या फिर 100 हिरे इशू कर रहे हैं जितनी उसकी वैल्यव ऐ हम उतने का यह हमें लोड कर रहे हैं ठीक है तो यह का हमारा इशू oh share पार को इक उस्टे हैं कोई भी आप और इक्सपेंस घर यह होती है अब यहां हमने two bank ना करके हमने equity share capital क्यों किया कि हमने उसको cash नहीं दिया हमने उसको अपने shares दिया है अगर shares दिया है तो यहां shares लिखेंगे ठीक है तो यह हमारा issue at par था आज का topic है हमारा issue at premium कि जब हम 10 रुपे वाला share अगर 12 रुपे में देंगी तो 2 रुपे वहां premium कहलाएगा हमारा ठीक है तो premium अगर हम अपना face value 10 है और base 12 में रहे हैं उसको sell 12 में कर रहे हैं तो it means 2 रुपे जो हमारे पास आ रहे हैं issue of share में वो हमारे premium के हैं तो premium हमारे लिए क्या हुआ benefit हुआ तो benefit होने पर हम इसको credit करेगे ठीक है इसको credit ही किया जाएगा उसके बाद है अगर हमारा एसी तने से suppose अगर 100 रुपेज का है 100 पे भी हमने 20% premium पर रखा है तो it means 100 का 20% हुआ 120 total 120 means 20 100 पे 20 हुआ 20 100 का तो share है plus 20 premium के है तो total share की value आ जाएगी 120 20 पे जो हमारा premium होगा इसमें हम जो general entries करते हैं वो कैसे करते है स्टार्टिंग वाली entries हमारी सेम आएंगी जब भी हम application में गवाते हैं तब हमारी ये first entry हर question में सेम होगी bank account, debit to share application, application, money, received including premium अगर हमारा इसमें including premium होगा तो यहां हम premium नहीं दिखा रहे है वो premium हम कब दिखाते ह हैं वो तब दिखाएंगे तो first entry हमारी सेम होगी यहां हम लिक देंगे नीचे कि including premium अगर हमने premium मंगवाया है next entry होगी हमारी share application to share capital यही entry हमने की थी लेकिन security premium आएगा अगर हमने application के साथ premium की amount मंगवाई है और यह हमारा benefit है तो हम इसको credit करेंगे यह ध्यान रखना है कि premium की amount हमेशा credit की जाएगी तो share application to share capital यह last question में हमने किया था सिरफ security premium नहीं लिया था यह किस case में है जब हम application के साथ premium मंगवाते हैं और ऐसा भी हो सकता है कि हम premium को जो है allotment के साथ मंगवाएंगे तो जब हम allotment due करते हैं share allotment account debit to share capital जब हम उसको due करेंगे last lecture देख सकते हैं last lecture में आपको अब का और पहले वाला difference clearly नजर आएगा कि क्या difference था तो इसमें क्या हो ठीक है due करने पर लेकिन अगर हम premium मंगवा रहे हैं तो हम premium credit करेंगे और इस case में भी उसी तरह से जैसे bank account हमने debit किया to share allotment किया वैसे ही आ जाएगा सिरफ due के time आपने ये entry add करनी है due के time या transfer के time जैसे यहां transfer के time था तो transfer के time हमने security premium add किया तो यह depend करता है question में क्या बोला गया है कि application के साथ premium आएगा या allotment के साथ premium आएगा तो इसमें जब भी money receive होगी तो receive की entry हम यही दिखाएंगे bank account debit to share allotment यहाँ नहीं होगा यहां कुछ नहीं किया जाएगा क्योंकि हमने एक तरफ उसको credit कर दिया जैसे हमने first entry में भी कुछ भी नहीं किया था जितनी amount आई उसको बाद में हमने divide करके बताया कि यह इतनी capital की थी इतनी हमारी premium की थी ठीक है तो यही नया point था हमारे आज के इस topic में तो जो यह sum दिया गया है आपको यह question जो दिया गया है इसमें allotment के साथ premium है allotment के साथ including premium है तो application वाली same जो entries है वो same होगी allotment जब due करेंगे तब उसकी premium वाली amount जितने आप premium गवा रहे हैं वो include किया जाएगा clear बस और जब बाद में आप करेंगे तो bank account debit to share allotment बाकी as it is रहेगा चाहे वो first call है चाहे वो second call है उसमें कुछ भी change नहीं आएगा सिरफ allotment में आपका security premium जब आपने due किया है तब उसको credit करेंगे बस एक ही anti-ide की जाएगी तो आज के लिए आपने यही question करना है issue of share at premium okay thank you have a nice day